आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं BSc 1st stsemesterphysics का जो हमने पेपर शुरू किया है Mathematical Physics and Newtonian mechanics, उसमें भी पार्ट ए हम लोग कवर कर रहे हैं Mathematical Physics का, और उसका हम लोग यूनिट फर्स्ट VectorAlgebra अभी तक पढ़ रहे थे। सबसे पहले मैं आप लोगों से सॉरी कहना चाहता हूं क्योंकि कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम के कारण काफ़ी दिनों से लेक्चर में नहीं डाल पा रहा था, क्योंकि मेरा जो लैपटॉप है वो ख़राब हो गया था और जितना भी डाटा है वो सब करप्ट हो गया था मेरे हार्ड डिस्क का, जिसके कारण इसको सही करने में मुझे इतने दिन का समय लग गया। अभी हो सकता है कुछ दिन और लेक्चर डिस्टर्ब हो, लेकिन बहुत जल्द ही जब सब कुछ सब बैकअप हो जाएगा तो मैं बहुत तेज़ी से आपका कोर्स आगे बढ़ाने की कोशिश करूंगा, क्योंकि मुझे भी पता है कोर्स काफ़ी स्लो चल रहा है। ठीक है, तो हम लोग शुरू करते हैं इस लेक्चर को। तो अभी तक आपको मैंने बताया कि ये जो बेसिक Mathematical Physics का जो VectorAlgebra पढ़ रहे थे हम लोग, इसमें हम लोग डॉट प्रोडक्ट पढ़ चुके थे और आज Cross Product भी हमने पढ़ लिया था। ठीक है, vectorproduct या Cross Product, आज हम लोग Cross Product का ही पार्ट टू पढ़ेंगे। ठीक है, तो शुरू करते हैं लेक्चर को और आगे बढ़ते हैं जल्दी से। यहाँ पे देखिए पार्ट फर्स्ट में हमने vectorproduct यानी Cross Product पढ़ा था, आज हम लोग इसकी प्रॉपर्टीज देखेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे पहली प्रॉपर्टीज है। अच्छा, एक ये लेक्चर शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को ये आश्वस्त कर देना चाहता हूँ कि मेरी कोशिश हमेशा ये रहेगी कि आप लोग का बिल्कुल सही समय पे सिलेबस पूरा कराया जाए और जितना हो सके उतने लेक्चर्स। अभी मैं सब्जेक्टिव क्वेश्चंस की भी सीरीज लाने वाला हूँ और, और न्यूटोनियन मैकेनिक्स भी बहुत जल्द ही शुरू होगा। ठीक है, काफ़ी लेक्चर्स अब आप लोगों को बैक टू बैक मिलेंगे। हाँ, अभी हो सकता है कुछ दिन, दो चार पाँच दिन और थोड़ा बहुत डिस्टर्ब रहे, पर मैं लेक्चर देता रहूँगा। ठीक है, तो और अगर आप लोगों का कोई क्वेरी होगा तो आप लोग कमेंट बॉक्स में हमसे पूछ सकते हैं। कमेंट का मैं तुरंत रिप्लाई देता हूं क्योंकि वो मोबाइल से कंट्रोल हो जाता है, पर ये नोट्स के वीडियो बनाने के लिए मुझे लैपटॉप का सहारा लेना पड़ता है। ठीक है, और लैपटॉप में टेक्निकल इशू आ गया था जिसके कारण ये पूरी समस्या हुई थी। ठीक है, तो यहाँ वीडियो शुरू करते हैं। देखिए यहाँ पे प्रॉपर्टीज ऑफ vectorproduct, तो पहली चीज याद ध्यान रखिए, जैसे हमने आपको डॉट प्रोडक्ट में बताया था कि जो डॉट प्रोडक्ट होता है वो क्रम विनिमय नियम का पालन करता है, यानी अगर ए डॉट बी है तो आप लोग इसको बी डॉट ए लिख सकते हैं, इसमें कोई समस्या नहीं होगी। लेकिन अगर आप यहाँ पे आ जाइए vectorproduct में, तो vectorproduct में ये नहीं होता है। vectorproduct जो है वो क्रम विनिमय नियम का पालन नहीं करता है। मतलब अगर आप A cross B is equal to B cross A लिखेंगे तो वो कभी भी बराबर नहीं आएगा, वो not equal to आएगा। क्यों, इसका मैं देखिए आपको कारण बताता हूं। देखिए पहला लेक्चर जो है vectorproduct का शायद वो लेक्चर नंबर सेवन है, आप लोग इसको देखकर ही ये लेक्चर देखिएगा, आपको ज़्यादा अच्छा समझ में आएगा। देखिए ये एक वेक्टर है, ये बी वेक्टर है और ये पहला वेक्टर है ए। तो मैंने आपको ए क्रॉस बी निकालना बताया था कि ए वेक्टर पे हथेली रखिए और इसको बी के अलोंग घुमाइए तो आपका अंगूठा जो है वो ऊपर की ओर इशारा करेगा, वही होगा ए क्रॉस बी। यहाँ पे मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ, ये देखिए इस प्रकार से मैंने आपको उस लेक्चर में समझाया था। जैसे यहाँ पे देखिए ये है हमारा ए वेक्टर, ये है बी वेक्टर। तो इस प्रकार हथेली रख के आप ए वेक्टर को बी वेक्टर के अलोंग जब घुमाएंगे तो आपका अंगूठा किधर इशारा करेगा, ऊपर की ओर। तो जो ए क्रॉस बी आएगा, जो A cross B equal to C vector आएगा, वो ए पे भी लंबवत होगा और बी पे भी लंबवत होगा। समझ में आया? इसी प्रकार जैसे यहाँ पे ये उसी का नेक्स्ट पार्ट है, जैसे देखिए ए को बी के अलोंग घुमाया गया है तो ये अंगूठा जो है ऊपर की ओर इशारा कर रहा है। अब जरा सोचिए कि मैं बी क्रॉस ए निकालूं तो आप अपने हथेली को रखेंगे बी और हथेली का आगे वाला सिरा ए की ओर घुमाएंगे हाथ उल्टा करके, तो ऑटोमेटिक आपका अंगूठा कहाँ पे आ जाएगा, नीचे की ओर आ जाएगा। ठीक है, यानी ए क्रॉस बी आप लोग निकाल रहे हैं तो इसका डायरेक्शन ऊपर की ओर जा रहा है। जब बी क्रॉस ए निकालेंगे तो ये बी को आप ए की अलोंग हथेली रख के उसका पार्ट घुमाएंगे तो ऑटोमेटिक आपका अंगूठा नीचे आ जाएगा, यानी बी क्रॉस ए जो है वो अपोजिट डायरेक्शन में आएगा ए क्रॉस बी के। इसीलिए आपको यहाँ पे मेंशन करना होगा, देखिए यहाँ पे मेंशन करना होगा कि A cross B is equal to minus B cross A. तो यहाँ पे माइनस आ जा रहा है तो ये दोनों बराबर थोड़ी होंगे, ये दोनों बराबर नहीं होंगे। जैसे यहाँ पे देखिए मैंने डायग्राम में आपको समझाने की कोशिश किया है, ए को बी के अलोंग घुमाएंगे ए क्रॉस बी तो एन कैप इधर आ रहा है, वही बी को A cross B cross A निकालेंगे तो N cap minus N cap नीचे आ जा रहा है। ऐसे में ये दोनों बराबर नहीं आएंगे। मैथमेटिकल एनालिसिस देख लीजिए, A cross B equal to mod of A mod of B into sine theta into N cap. तो यहाँ से ये A into B into sine theta N cap आ जाएगा, इसको इक्वेशन वन मान लीजिए। और इधर आप बी क्रॉस ए निकलते हैं तो mod of B mod of A into sine theta into ये, अब ये एन कैप नीचे आ गया तो माइनस एन कैप आप लेंगे तो यहाँ पे माइनस आ जाएगा। अब इक्वेशन वन और इक्वेशन टू को देखिए तो आपको समझ में आ जाएगा कि दोनों का परिमाण भले ही बराबर आ जाए लेकिन डायरेक्शन अलग अलग ना आने के कारण दोनों बराबर नहीं होते हैं, यानी दोनों क्रम विनिमय नियम का पालन नहीं करते हैं। अच्छा, इसको एक और तरीके से समझ सकते हैं। जैसे देखिए ए क्रॉस बी बराबर क्या होता है, A into B into sine theta. तो ये ए क्रॉस बी मतलब ये इस साइड में ए क्रॉस बी, ये इस प्रकार से एंटी क्लॉकवाइज में घुमा रहा हूं, समझ में आया ना। अब अगर इसी को मैं बी क्रॉस ए निकालूं तो ये पहले बी को पकड़िए और एंटी क्लॉकवाइज ही आप घुमाइए ए की ओर। जैसे ये वाला डायग्राम देखिए, बी क्रॉस ए निकालेंगे तो एंगल आपको ध्यान रहे इसमें एंगल एंटी क्लॉकवाइज ही लेना है। जैसे ए क्रॉस बी में ये एंटी क्लॉकवाइज मैंने थीटा लिया, तो भाई बी क्रॉस ए लेंगे तो अब बी से ए की ओर जाएंगे और आपको जाना है एंटी क्लॉकवाइज, तो वो थीटा कितना निकल के आएगा, 360 माइनस थीटा। तो चलिए बी क्रॉस ए निकालते हैं तो देखिए बी क्रॉस ए बराबर B into A into sine theta, तो साइन 360 माइनस थीटा और साइन 360 माइनस थीटा क्या होता है, माइनस साइन थीटा। तो आप ऑटोमेटिक देखेंगे ए क्रॉस बी आपने निकाला तो A into B into sine theta आया, वहीं बी क्रॉस ए आपने निकाला इस मेथड से तो वो minus A into B into sine theta आया। अब दोनों को आप देखेंगे तो ऑटोमेटिक दोनों के बीच में माइनस आ जाएगा, यानी ये दोनों सीधे बराबर नहीं हो सकते। ठीक, आगे बढ़ते हैं अगली प्रॉपर्टी की ओर। तो अगली प्रॉपर्टी आप याद रखिएगा कि जो vectorproduct होता है वो डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ यानी वितरण नियम का पालन नहीं, सॉरी पालन करता है, वितरण नियम का पालन करता है Cross Product. तो देखिए यहाँ पे ए क्रॉस ये बी प्लस सी है, तो ए का वितरण बी पे भी होगा और सी पे भी होगा, यानी इसको हम लोग लिख सकते हैं A cross B plus A cross C. इसी प्रकार यहाँ पे आप देख सकते हैं माइनस में भी ये वितरण नियम का फॉलो करेगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट यहाँ पे वो है कि हमें इसका Geometrical Interpretation मोस्ट इंपॉर्टेंट कि ये जो सदिश गुणन होता है इसकी ज्यामितीय व्याख्या क्या आएगी। ज्योमेट्रिकल वे में जो दो सदिशों का सदिश गुणन होता है वो क्या दर्शाता है। ठीक है, तो अभी मैं आप लोगों को सीधे एक लाइन में बता देता हूं। मान लीजिए कोई दो सदिश है, जैसे यहां पहले डायग्राम देखिए, एक सदिश है ओ से यहां ए तक ए वेक्टर और दूसरा सदिश है ओ से बी तक बी वेक्टर। तो दो सदिशों का जो सदिश गुणन होता है वो क्या करेंगे आप लोग, उन दोनों सदिशों को लेते हुए एक समांतर चतुर्भुज बनाइए। जैसे यहाँ पे देखिए, अच्छे से देखिए, देखिए यहाँ ओ से लेके ए तक एक सदिश है ए वेक्टर, एक और सदिश जो यहीं से शुरू हो रहा है ओ से बी, ये एक बी वेक्टर है। अब हमारे पास शुरू शुरू में केवल यही दोनों सदिश थे। अब इन दोनों सदिशों को मिलाते हुए एक समांतर चतुर्भुज बनाइए। इस प्रकार से जब आप समांतर चतुर्भुज बना लेंगे तो ज्यामितीय तौर पर, ध्यान से सुनिएगा, ज्यामितीय तौर पर जो ए क्रॉस बी है वो इसी समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल दर्शाएगा, उसका परिमाण। मतलब कहने का मतलब ये होता है किसी समांतर चतुर्भुज जिनकी दो संलग्न भुजाएं ए वेक्टर तथा बी वेक्टर द्वारा प्रदर्शित होती हैं, उसका क्षेत्रफल ए क्रॉस बी और उसका परिमाण निकालेंगे तो उसी के द्वारा व्यक्त होगा। बात नहीं समझ में आया? देखिए दो सदिश हैं ए क्रॉस बी, या यूं कहिए एक समांतर चतुर्भुज है, उसकी दो संलग्न भुजाएं ए वेक्टर और बी वेक्टर है। तो आप जो है जब इस समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल निकालेंगे तो वो आएगा mod of A cross B. ठीक है, मैं एक तरीके से और समझाता हूं। मान लीजिए एक समांतर चतुर्भुज है, उसकी दो संलग्न भुजाएं ए वेक्टर और बी वेक्टर है।
तो उस, उन दोनों संलग्न भुजाओं जो है उन सदिशों का Cross Product निकाल के आप उसका परिमाण निकाल लेंगे तो वो इस समांतर चतुर्भुज ओ ए सी बी का क्षेत्रफल दर्शाएगा। यही हमें ज्यामितीय तौर पे ये प्रूफ करना है। समझ में आया ना? तो यहाँ पे मैं पहले ही मेंशन कर दे रहा हूं, the area of a parallelogram whose adjacent sides are represented by a vector and b vector is mod of a cross b। बात समझ में आ गया? हिंदी में इसी को देख लीजिए। इसमें बोल रहा है किसी समांतर चतुर्भुज जिसकी दो संलग्न भुजाएं ए वेक्टर तथा बी वेक्टर द्वारा प्रदर्शित होती हों उसका क्षेत्रफल mod of A cross B द्वारा व्यक्त होगा। इसी को हम लोग प्रूफ करने वाले हैं। तो ऐसा करिए, यहाँ पे ये डायग्राम पहले बना लीजिए। ये डायग्राम देखिए, एक संलग्न भुजा ओ ए वेक्टर, एक दूसरी संलग्न भुजा ओ बी वेक्टर बना लीजिए। अब यहाँ पे एक समांतर चतुर्भुज बनाना है तो ओ से ए तक की दूरी ये डॉटेड लाइन तक यहाँ बढ़ा दीजिए, ओ से बी तक की दूरी यहाँ पे बढ़ा दीजिए। और यहाँ पे मैंने ये इनका देखिए और क्या बना रहे हैं, ओ से सी इसका एक विकर्ण और ए से बी इसका एक विकर्ण बना दीजिए। इसके अलावा ये जो बी वेक्टर है यहाँ के इसके शीर्ष से मैं एक लंब बना देता हूं ए ए वेक्टर पे जो कि डी पे मिल रहा है। ठीक है, अब बारी बारी यहाँ पे देखिए, लेट ओ ए यानी समांतर चतुर्भुज की पहली भुजा ओ ए बराबर ए वेक्टर, दूसरी संलग्न भुजा ओ बी बराबर बी वेक्टर और angle A O B, angle A O B क्या है, थीटा है, यानी दोनों सदिशों के बीच का कोण क्या है, थीटा है। Here O A C B is the parallelogram, यह एक समांतर चतुर्भुज है जिसका आधार, आधार बेस क्या है, ओ ए वेक्टर, इसका परिमाण, तो परिमाण क्या हो जाएगा ए, और इसकी हाइट यानी इसकी ऊंचाई क्या होगी, इसकी ऊंचाई यही जो आपने लंब बनाया है बी से, यही होगा ऊंचाई। समझ में आया? बी से डी तक का ये जो लंब बनाया है ये इसका ऊंचाई हो जाएगा और उसको मैंने मेंशन कर दिया यहाँ पे height BD equal to, देखिए ये बीडी जब आप मान निकालेंगे तो इस त्रिभुज को देखिए, त्रिभुज ओ डी बी, इसमें आप देख पा रहे हैं कि ओ बी कर्ण है और ये लंब है, तो आप लोग साइन थीटा लगाएंगे तो साइन थीटा बराबर क्या होता है, लंब बटे कर्ण, यानी बी डी बटे कर्ण क्या है, ओ बी। तो यहां से बी डी जो ऊंचाई है बी डी उसका मान निकालेंगे तो कर्ण क्या है, बी साइन थीटा, ये आ जाएगा बी साइन थीटा। तो यही मैंने यहाँ पे मेंशन कर दिया है कि B D is equal to O B sine theta, और ओ बी क्या है, ओ बी का परिमाण बी है, तो यहाँ पे बी साइन थीटा हो गया, यानी बी से डी तक की ऊंचाई क्या है, बी साइन थीटा है। अब हम लोग क्या करने वाले हैं, यहाँ पे देखिए हमें इस समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल निकालना है ना, तो पहले एक काम करिए, ये इसका विकर्ण है, ये वाला विकर्ण ध्यान दीजिएगा, आ, ये वाला विकर्ण, ये वाला, ये विकर्ण क्या कर रहा है, इस समांतर चतुर्भुज को दो भागों, दो बराबर भागों में बांट रहा है। एक ये वाला भाग है पहला त्रिभुज और दूसरा त्रिभुज ये वाला, दोनों का क्षेत्रफल समान होगा। तो हम क्या करते हैं, पहले त्रिभुज ओ ए बी त्रिभुज ओ ए बी का क्षेत्रफल निकाल लेते हैं, उसको दो से गुणा कर देंगे तो पूरे समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल निकल जाएगा। तो यहाँ पे देखिए हमें निकालना है area of triangle O A B. O A B का एरिया निकालेंगे तो एक बटे दो आधार बेस इंटू हाइट, आधार गुणे ऊंचाई। तो बेस आपने यहाँ पे निकाला है, देखिए बेस यहाँ पे ये है, ए है, तो बेस के जगह मैंने ओ ए लिख दिया और हाइट क्या है, बी डी है। एक एक चीज अच्छे से समझिए, बिल्कुल समझ में आ जाएगा। देखिए यहाँ पे इस त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, एक बटे दो बेस इंटू हाइट, तो बेस इस त्रिभुज का तो यही है ना, और हाइट क्या है इस त्रिभुज का, ये है। तो ये ओ ए इंटू बी डी, और ओ ए का मान आपने निकाला है ए और बी डी का मान निकाला है बी साइन थीटा। तो ठीक है, ये यहाँ पे त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या आ गया। अब देखिए इसी को हम लिख सकते हैं mod of A mod of B into sine theta. क्योंकि यहाँ पे एन कैप आया नहीं है, हम इसको अदिश रूप में ही लेंगे, तो इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, mod of A cross B, क्योंकि ए क्रॉस बी का मॉड खोलेंगे तो यही आएगा, वापस यही आएगा, mod of A into mod of B into sine theta बराबर one by two, one by two पहले ही से है, वो mod of A cross B हो जाएगा। तो ये बताइए, हमें तो पूरे पैरेललोग्राम का त्रिभुज निकालना है, पूरे समांतर चतुर्भुज का एरिया निकालना है। तो area of parallelogram O A C B बराबर क्या हो जाएगा, twice into area of triangle O A B. यानी ये जो एक त्रिभुज का क्षेत्रफल आया इसमें दो का गुणा कर दीजिए तो वन बाई टू से ये टू टू कट जाएगा और फाइनली क्या आ जाएगा, mod of A cross B. तो ये क्या आया है, ये आया है area of parallelogram O A C B, यानी ये जो mod of A cross B है वो उसी समांतर चतुर्भुज पैरेललोग्राम का एरिया है जिसकी दो संलग्न भुजाएं ए वेक्टर और बी वेक्टर द्वारा प्रदर्शित हुई हैं। तो यहां मेंशन कर देंगे, hence the area of a parallelogram whose adjacent माने संलग्न भुजाएं sides are represented by A vector B vector is given by mod of A vector into B vector. बात समझ में आ गया ना, ठीक है। यानी ज्यामितीय तौर पर दो सदिशों का जो सदिश गुणन होता है उसका परिमाण उस समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल दर्शाता है जिस समांतर चतुर्भुज की दो संलग्न भुजाएं उन्हीं दो सदिशों द्वारा प्रदर्शित होती हों। संलग्न की बात की जा रही है, ये नहीं कि आप एक ये भुजा ले लें दूसरी ये भुजा, नहीं, संलग्न भुजा लेंगे। ठीक है, तो I hope मेरे ख्याल से ये आपको समझ में आ गया होगा अच्छे से। अब यहाँ पे हम लोग इसका कुछ फिजिकल सिग्निफिकेंस देख लेते हैं। Physical significance of vectorproduct मतलब कि इसका एप्लीकेशन क्या है फिजिक्स में, फिजिक्स में इसका क्या एप्लीकेशन है, फिजिकल सिग्निफिकेंस क्या है। तो पहली बात ध्यान दीजिए, हम दो सदिशों का सदिश गुणन निकाल रहे हैं, तो फिजिक्स में इसका सबसे ज्यादा प्रयोग एक एग्जाम्पल बल आघूर्ण निकालने में होता है। बल आघूर्ण मतलब टॉर्क। यहां पे देखिए, मान लीजिए एक पार्टिकल है, देखिए ये पहले X axis Y axis Z axis बना लीजिएगा। ये एक्स वाई प्लेन में एक पार्टिकल है बिंदु क्यू पर, और इस बिंदु Q पे जो पार्टिकल है उसका पोजीशन वेक्टर O से Q तक का क्या है, आर वेक्टर। तो इसी को मैं आगे बढ़ा दूंगा तो मुझे आर कैप मिल जाएगा। अब मान लीजिए इस पार्टिकल पे एक बल लग रहा है इस दिशा में एफ वेक्टर, तो मुझे इसका टॉर्क निकालना है, तो टॉर्क टाउ बराबर क्या होगा, आर क्रॉस एफ। तो वही हथेली वाला नियम लगाइए, इस आर पे हथेली रखिए, एफ की ओर बढ़ाइए, उसको घुमाइए, आर क्रॉस एफ, तो अंगूठा किधर जाएगा, ऊपर की ओर इशारा करेगा, यानी जो टॉर्क आएगा वो जेड एक्सिस के अलोंग जाएगा। फिर से देखिए बता रहे हैं, कंफ्यूज मत होइएगा। एक पार्टिकल है क्यू, वो एक्स वाई प्लेन में है, एक्स वाई प्लेन में यहाँ पे है, इसका पोजीशन वेक्टर आर वेक्टर है, तो इसी दिशा में मैं इसको आगे बढ़ाऊं तो आर कैप मिलेगा। इस पे एक बल लगा के इस दिशा में इसको घुमाया जा रहा है इस प्रकार, तो क्या होगा कि आपको टॉर्क निकालना है तो टॉर्क बराबर होता है आर क्रॉस एफ, यानी आर को पकड़िए, हथेली रख के एफ की ओर घुमाइए, तो अंगूठा ऑटोमेटिक किधर की ओर इशारा करेगा, ऊपर की ओर, और ऊपर कौन सा एक्सिस है, जेड एक्सिस, यानी इनका टॉर्क टाउ जो है वो जेड एक्सिस की ओर जाएगा। यानी आर, अब देख लीजिए, ये नोट्स कंप्लीट कर लीजिए। आर वेक्टर क्या है, position vector of particle Q, F क्या है, force acting on particle Q, और थीटा क्या है, angle between R and F. तो टॉर्क जो होगा, बल आघूर्ण बिंदु ओ के परितः, वो tau vector equal to R cross F होगा, ठीक है। और चूंकि यहाँ पे जो टाउ है वो आर और एफ के सदिश गुणन से निकला है, तो टाउ का दिशा आर के भी लंबवत होगा और टाउ का दिशा एफ के भी लंबवत होगा। तो मैंने बताया ना, आर वेक्टर और F vector X Y plane में है, और जो टॉर्क आएगा वो लंबवत ऊपर की ओर जाएगा, तो वो चला जाएगा एक्स वाई प्लेन के लंबवत यानी जेड एक्सिस की ओर, ठीक है। यही यहाँ पे मेंशन भी किया गया है, the direction of tau is perpendicular to plane containing R and F, और आर एफ और आर और एफ जो पोजीशन वेक्टर है और जो बल लग रहा है उसकी क्रिया रेखा एक्स वाई प्लेन में है। और कहाँ यूज किया जाता है, मैग्नेटिक फोर्स निकालने में। यहाँ पे भी Cross Product आप लोग जानते हैं, magnetic force F vector equal to क्या होता है, क्यू वी क्रॉस बी। तो देखिए ये एक चार्ज है, चार्ज जो है वो इस दिशा में गति कर रहा है और मैग्नेटिक फील्ड जो है वो इस डायरेक्शन में है, यानी मैग्नेटिक फील्ड और चार्ज के मूवमेंट के बीच में कोण कितना है, थीटा। समझ में आया? मैग्नेटिक फील्ड इस दिशा में है तो मैग्नेटिक फील्ड से थीटा कोण पे चार्ज इस दिशा में भाग रहा है, गति कर रहा है, तो उसके ऊपर कितना बल लगेगा, वो हो जाएगा क्यू वी क्रॉस बी। तो ये वी को पकड़िए, हथेली का अगला सिरा बी की ओर रख के घुमाइए, वी क्रॉस बी, तो ऑटोमेटिक आपका अंगूठा ऊपर की ओर जाएगा, यानी वो बल किधर लगेगा, ऊपर की ओर। अगर ये बी वेक्टर और ये V vector X Y plane में है तो ऑटोमेटिक जो मैग्नेटिक फोर्स है वो जेड एक्सिस में चला जाएगा, क्योंकि Z axis X Y plane के लंबवत होता है, यानी उस आवेश पे लगने वाला बल मैग्नेटिक फील्ड बी के भी लंबवत होगा और उस चार्ज का जो वेलोसिटी है वी उसके भी लंबवत होगा। समझ में आया? तो इस प्रकार से ये सदिश गुणन का फिजिक्स में प्रयोग किया जाता है। इसका ये फिजिकल सिग्निफिकेंस है, या यूं कह लीजिए इसका फिजिक्स में यही एप्लीकेशन है। ठीक है, तो आप आई होप आपको ये लेक्चर पसंद आया होगा। अब ये इस वीडियो के साथ ही Cross Product खत्म हो गया। अब हम लोग जो यूनिट फर्स्ट के कुछ टॉपिक हैं, जो एक दो टॉपिक और बचे हुए हैं, उसको जल्दी से पूरा कवर करके अगला यूनिट शुरू करेंगे और साथ ही साथ अब न्यूटोनियन मैकेनिक्स का भी आपको लेक्चर मिलने लगेगा। ठीक है, वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।